त्यार हो करने के लिए तो देखे कोई भी चीज करने के लिए हम अच्छा मकान बनाना चाहते हैं तो उसके लिए क्या चाहिए धन की शक्ति है कि नहीं? जमिन खरीदेंगे प्लान बनाएंगे, सामान लाएंगे, मकान बनाएंगे धन की शक्ति चाहिए ना तो इसी तरीके से फरिष्था बनाने के लिए मन की शक्ति चाहिए तो मन की शक्ति कैसे आईगे जब हम अपने को आत्मा समझ के बाबा को याद करेंगे परमात्मा को तो परमात्मा की याद से हमें शक्ति मिलेगे तो सबसे पहले परमात्मा की याद जैसे दिदी आज मुरली में कहे रहे थे कि आठ घंटा बाबा ने कहा है मतलब आठ घंटा नहीं 24 घंटा 24 घंटा बाबा हमको याद आता है नहीं आता है भूल जाते हैं क्योंकि हमारी आदत पुरा नहीं पड़ी हुई है लेकिन अभी एक ऐसी विधी सिखेंगे हम ना चाहते हुए भी बाबा याद आएगा अभी हम चाहते हैं फिर भी बाबा को भूल जाते हैं लेकिन एक एक्सन ऐसा सिखेंगे जो ना चाहते हुए भी आप रास्ते में जा रहे हो गाड़ी चला रहे हो खाना बना रहे हो, कोई भी सिवा कर रहे हो automatic बाबा याद आएगा यह मैं guarantee देता हूँ क्या आप करने के लिए तयार हो बोलो एक दो तीन, चार पांच कलो भई, छे साथ, आठ, नो दस, यह क्या था क्या था counting, गिंती किया है ना, जैसे हमने कहा action का reaction एक action अगर सुबे उठके आप कर लो, तो आपकी चेहरे पे भी मुस्कुराट आने लगेगी क्योंकि action का बोलो मैं महान आत्मा हो बरदान यात्मा हो शक्तिशाल यात्मा हो शक्तिशाल यात्मा हो थोड़ा मुस्कुरागे खुष्णशिव आत्मा हो बहुत प्यारी आत्मा हो मुस्कुराती हुई आत्मा थोड़ा दबा के हाँ पॉइंट पर दोनो एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आट, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौदा, पंदरा, सोला, सत्रा, आटरा, उनिस, बेस, एकिस 21 जनम कैसे चरा रहेगा सुबे उटके एक बार करके देखिए ओटोमेटिक दिन भर में कई बार अपने आप आएगा क्योंकि हमने आदत बिगाड चुके है लक्षमिनान दिदी कह रही थी कि लक्षमिनान का देखो इनको देख के तो समझो कैसे हम हो गए है तो इनकी चेहरे पे 24 गंटे मुस्कुराट तो हमारे होने चाहिए या नहीं मैं भी सुबह उड़ता हूँ कभी-कभी मझे ऐसा लगता है मेरे चेहरे बिगडा हुआ आए नहीं देखता है तो ये आदत हमको बनानी चाहिए या नहीं तो अभी जो भटी शुरू हो रही है अभी से लेके शाम तक हम मुस्कुरा के बैठेंगे ठीक है हाँ जी बदल नहीं रही सभी के लिए नहीं कह रहा हूँ कोई-कोई हाँ जी हाँ जी हम रखें नहीं बदलो ऐसे कलो क्योंकि रावन की डिगरी तो हम लिया हुए है रोने के लिए किसी को बोलो इसके लिए प्राक्टिस करने की जोरूत नहीं पड़ेगी लेकिन ही जो मुस्कुराठ है देवी देवताओ की सत्यू का पहला गुण देवताओं में वो हमारी पास यहां से होनी चाहिए यह आपने आप हो जाएगा यहां से होनी चाहिए देखे बाबा ने कहा योग माना खुशी योग माना आनंद योग माना प्रेम योग माना प्यार योग माना प्राप्ती योग माना दुखो योग माना निराश योग माना हतास योग माना चेहरा बिगड़ा हुआ चलेगा लोग इंतजार कर रहे हैं ब्राम्हन आत्माएं जिन्होंने भगवान को पाया है कि उनको देखकर महसुस होना चाहिए जैसे बरफ की पास से गुजरते हैं तो ठंडा महसुस होता है ऐसे हमारी पास से कोई गुजरे उसको शांति की एहसास हो हमारी चेहरे के मुस्कुनाहट से उसके जीवन में खुशी आ जाए ऐसा होना चाहिए या नहीं तो करने के लिए तयार हो अभी जो हमने काउंटिंग किया तो एक्सन क्या ना अगर मैं शिरिप कहुँगा भाई जी क्या बोल रहे हो इसका मतलब क्या है लेकिन जब एक्सन करके बताया तो उसको काफी कुछ गहरा समझ में आता है एक टीचर स्कूल में पढ़ा रहा था समझ भाया थोड़ी वो समझ में उड़ता पंची बहुत अचा आइडिया लगा लिए लेकिन बहुत सारी पूरा क्लियर क्या चीज़े एक शाम ढलता सुरोज इतना सुन्दर दिख रहा था इतना बड़ा था और सागर की लेहरे पंची की आवाज की साथ क्योंकि आइडिया हम थोड़ा लगा लगते हैं बहुत सोरी शाब्द को हम मिस कर देते हैं बहुत सोरी शाब्द तो कहने की बाते जब हम एक्सन और साउंड की साथ कोई चीज़ को सुनते हैं वो हमें क्लियर समझ में आता है तो बाबा भी सिरिफ आत्मा परमात्मा होके नहीं आया ब्रमातन में प्रवेश किया ताकि एक्सन और साउंड की साथ बच्चों को समझा सके तो वो ट्रेनिंग आज हम करने जा रहे हैं जो ओटमेटिक बाबा आपको याद आएगा क्योंकि आप सब बहुत सोभा के शालियात्मा है ये क्यों याद करना है भगवान को एक में छोटी सी कहानी आपको सुना रहा हूँ एक विक्ति अपने जीवन में बहुत पाप किया क्या किया? पाप किया मुस्कुराके नहीं बोल सकते हो क्योंकि सुष्टी रंग मज़ पर हम सब कौन है? एक्टर है कौन दुखी एक्टर? मुस्कुरा दाओ एक्टर? ऐसा लगना चाहिए जब आप यहाँ से घर में जाओगे यह आज कौन सी पाउडर लगा के आये हो मुझे कुछ भी नहीं आता था जब मैं मधुबन मैया जीरो था लेकिन बाबा के मुरली और याद के शक्ति से इतनी बाबा ने विश्चता है देखो हजारों गाने लिखे हैं आठ हजार से भी ज़्यादा गाना रोज लिखते रहते हैं यह किसने करवाया बजा दो ताली बाबा ने करवाया लेकिन हम अगर पुरुशार्थ नहीं करेंगे तो नहीं होगा ना बाबा करने मदद करने के लिए तयार है लेकिन कदम किसको बढ़ाना है वो भक्ति में गाना है तुम दो कदम बढ़ो मैं दस कदम मैं दस कदम बढ़ूंगा तुम ध्यान मेरा लगालो मैं हाजिर हो जाऊंगा तो यह जो सारी विशश्ता हैं बाबा की मुरली की आधार पर इतने गाना लिखना इतने देश विड़ेस में प्रोग्राम करना सचमच आज की प्रोग्राम में आपको बहुत ही आनन आने बाला है मैं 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 अप जो मेरे बिगडे हुए चेरा देखियां मैंए अएक्सन का रेयक्सन इधर रह रहा हैं तो आप तड़ा मुस्कुरा के बेटिए चलिए बहुत सुन्दर बात है कहानी में सुना रहा था कि एक वेक्ति अपने जीवन में बहुत पाप किया मुस्कुरा के बहुत पाप किया क्योंकि बाबा भी करता है अम्मा मरे तो तो मैं तो कहानी सुना रहा हूँ, है ना, बहुत पाप किया, उसने काफी लोगों को दुख दिया, ये किया, तंग किया, अखिर एक दिन ऐसा आया, वो रास्ते में जा रहा था, शिवजी मंदिर की सामने, सामने एक पत्थर था, और पत्थर उसकी पेर में लगे है, और जै रहा है, और सच्मुच अभी वो मरने बाला है, तो वो जो अपने आप में सोचता है, कि अभी तो मैं मरने वाला हूँ, सच्मुच सर नहीं छड़ने वाला हूँ, क्योंकि ब्रेन में बहुत चोट लगी है, आस-पास भी कोई नहीं है, इसलिए सरी छोडने से पहले, शिव जीवन भर में, सब को दुख दिया, फिर बोलता है यारे में कुछ तो पुन्य क्या होगा कभी, थोड़ा ध्यान से देखो, चित्रगुप्त को बोलो, थोड़ा ध्यान से देखें, कि मेरा कहीं तो कुछ तो पुन्य करम होगा, तो देखते हैं पल्टा के बोलता है, हाँ, ल तो इसने इकति रचा कि तीन दिन मुझे शुक में जाना है बाद में तो नर्क में जाना ही है तो तीन दिन जो मिला उसको उस तीन दिन में इतना दान पुन किया इतना दान पुन किया इतना दान पुन गरीब हां सब सन्यासी सब संतों को सब को इतना सब कुछ किया तो उसका जो जन्म जन्म की पाप का पलडा भारी था अभी पुन्य का पलडा भारी हो गया जैसे भारी हो जाता है फिर कहते हैं इसको तो नर्क में भेज नहीं सकते यह किसकी कहानी है यह हम बच्चों की कहानी कि हमने द्वापर से इतना भिकर्म किया है लेकिन कुछ तो पुन्या किया होगा जो भगवान ने हमें सिलेक्ट किया है कि नहीं क्यों सिलेक्ट किया संगमिंग में कुछ पुन्य की कारण हमारी पास कितना समय है किसी को पता नहीं अगले पल में क्या होगा किसी को पता है एक सेकंड की बाद एक गंटे की बार, नहीं और expression दो, expression देने में तो हम सब माहिरे मैंने कहा था, पहले से ही मुस्कुरहाट होनी चाहिए अच्छा मिर्ची खाते हैं तो कैसे टेस्ट आता है खटा खाते हैं, लिम्बू खाते हैं तो इसलिए दुख की कहानी सुना रहा हूँ, थोड़ा expression देना पड़ेगा यह नहीं करना है, हमें मुस्कुरहाट के मैं बार-बार आटरिंसन मैंने पहले यह वोला कि बार-बार हम याद दिलाएंगे कि मुस्कुरहाट होनी चाहिए देखो यह light का connection, light जल रहा है अगर powerhouse है, तभी तो प्रकास आ रहा है अगर connection नहीं होगा, तो क्या होगा? अन्धेरा हो जाएगा तो हमारी चेहरा बिगड़ा क्यों है? क्योंकि हमारा connection नहीं है अगर खुशियों की सागर के साथ मेरी बुद्धी लग जाएगी तो चेहरा कैसे होगा? मतलब चेहरा बिगड़ा मना? कोई और बात याद आ रही है मैं जब योग करता हूँ अभी आनंद तो आता है और सब को शिखाता भी हूँ लेकिन जब पहले याद करता था मैं कैसे करता हूँ? हो सकता है कभी आपका भी ऐसे होआ होगा आप थोड़ा इसको ध्यांच देखिएगा